रेस्टोरेंट से भी अच्छे से आज हम घर पे बनाएँगे। रेस्टोरेंट में सबसे ज़्यादा बिकने वाली मिक्स वेज की सब्ज़ी।
नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का अनिका किचन में। मैं श्वेता, आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ मिक्स वेज की रेसिपी। तो चलिए जल्दी से हम अपना वीडियो शुरू करते हैं।
मिक्स वेज बनाने के लिए मैंने सारी सब्जियों को चॉप कर लिया है। यहाँ पे मैंने लिया है बीन्स, आलू, शिमला मिर्च, मटर, गाजर, गोभी, प्याज को भी मैंने स्क्वायर शेप में काटा है। इसके अलावा मैंने लिया है पनीर, मशरूम, इसे भी मैंने धो के काट लिया है। टमाटर और कुछ काजू लिए हैं और दो बड़े साइज़ के प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। तो ये सब सारी सब्ज़ियाँ पहले आप रेडी करके रख लें। चलिए कढ़ाई में मैंने डाल दिया है सरसों का तेल। अब हम सारी सब्जियों को फ्राई करेंगे। आप चाहे तो एक एक करके सब्जियों को फ्राई कर सकती है, पर मैं यहाँ पे दो सब्जियों को एक साथ फ्राई करके दिखाऊँगी। पर पहले हम गोभी डाल के उसे थोड़ा देर पकने देंगे, इसके बाद ही दूसरी सब्ज़ी उसमें डालेंगे। काजू को मैंने दो भागों में बांट लिया है। आधा काजू मैं पीस के डालूँगी, उसका पेस्ट डालूँगी और आधा काजू मैं सब्ज़ी में फ्राई करके डालूँगी। गोभी में एक अच्छा सा कलर आ चुका था, जितना हमें चाहिए था, यानी कि 50 परसेंट जब ये फ्राई हो जाए तो इसमें बीन्स डाल लीजिए ताकि आपका टाइम बचे। बीन्स को दो तीन मिनट भूनने के बाद मैंने इसमें शिमला मिर्च डाल दिया है और इन्हें साथ में हम फ्राई कर लेंगे। जब तक हमारी सब्ज़ियाँ फ्राई हो रही हैं, यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, इसे मैं इसमें खल में कूट के डालूँगी, इसे अच्छा सा फ्लेवर आएगा। बाकी मसाले भी हम रेडी कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है यहाँ पे डेढ़ चम्मच के लगभग सब्जी मसाला। ये एवरेस्ट का सब्जी मसाला मैंने यूज किया है, आपको जो भी पसंद है आप डाल सकते हैं। साथ में मैंने डाला है एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच के लगभग मैंने इसमें हल्दी पाउडर दिया है और आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा जीरा पाउडर का इस्तेमाल किया है। चलिए हमारी सारी सब्जियाँ गोभी, बीन्स और शिमला मिर्च जितना हमें फ्राई चाहिए था उतना मैंने कर लिया है, यानी कि 90 परसेंट तक ही इसे फ्राई करना है। इसी तेल में अब हम डाल रहे हैं आलू। आलू को हम अच्छे से फ्राई करेंगे। इसे भी हम कुछ टाइम फ्राई करेंगे, इसके बाद हम इसमें गाजर डाल लेंगे। लेकिन पहले हम आलू को पाँच मिनट के लिए फ्राई करके इस पर कलर आने देंगे, इसके बाद ही गाजर डालेंगे।
ये देखिए, आलू फ्राई होने के बाद मैंने इसमें गाजर डाल दिया है। जैसे ही गाजर दो तीन मिनट पकेगा, इसमें हम अपना मशरूम डाल देंगे। देखिए, मैंने मशरूम भी डाल दिया है। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पका लेंगे। इस पे जैसे ही आपको लगे कि ये कलर आ गया है, आप इसे निकाल लें। ऑलरेडी आलू हमारा फ्राई था, गाजर और मशरूम को हमें फ्राई करना है। जैसे ही ये दोनों में कलर चेंज होगा, हम इसमें काजू डाल रहे हैं, क्योंकि अब इसी जगह, इस स्टेज पे हमें काजू, पनीर और बाकी सारी सब्जियों को डाल के निकाल लेना है, क्योंकि इन्हें हमें बहुत देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं होती है। तो इसीलिए मैंने इसमें इसे डाल लिया है, ताकि बस हल्का सा कलर आ जाए। ये फ्रोज़न वाले मटर है तो इसे हमें भूनने की ज़रूरत नहीं है, ना ही पनीर को हमें डीप फ्राई करना है। ये देखिए, सारी सब्ज़ियाँ भून चुकी है, अब इसे हम निकाल लेते हैं। और इसी कढ़ाई में तेल हमारा गरम है तो मैं इसमें जीरा और दो तेज़ पाता डाल दिया है। साथ में हम डाल रहे हैं बारीक चॉप किया हुआ प्याज। प्याज में एक अच्छा सा कलर आ चुका है। प्याज जब फ्राई कर रहे हैं तो फ्लेम को लो रखें। जैसे ही उसमें अच्छा सा कलर आए, आप अदरक, लहसुन और हरा मिर्च का पेस्ट ऐड कर लें। आप चाहे तो हरा मिर्च को चॉप करके भी डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे तीनों को पेस्ट बना लिया है और इसके बाद उसमें डाला है। साथ में मैंने ऐड कर लिया है एक टमाटर, इसे मैंने रफली चॉप करके लिया है। और जो मसाले हमने रेडी करके रखे थे पहले से, उन्हें भी हम डाल के दो मिनट भून लेंगे। आधा कप के लगभग हमने इसमें पानी डाल दिया है ताकि ये अच्छे से भून जाए, मसाले हमारे जले नहीं। थोड़ा देर इसे ढक के हम इसलिए पका रहे हैं ताकि इसका कलर अच्छा सा आ जाए और मसाले का खुशबू बरकरार रहे। इस वजह से मैंने एक लीड से इसे ढक दिया है। ये देखिए, इसमें मैंने डाल दिया है कूटी हुई जो खड़ा मसाला हमने रखा था ना, उसको कूट लिया था ना खल में, उसे मैंने ऐड कर लिया है। अब इसमें हम नमक डाल देंगे क्योंकि नमक हमने मसालों में नहीं डाला था। और साथ में हम इसमें डाल देंगे काजू का पेस्ट। ये देखिए काजू का पेस्ट। आप इस स्टेज पे अगर आपके पास फ्रेश मलाई है तो वो आप डाल सकते हैं, पर फ्रेश मलाई का ही इस्तेमाल करिएगा, नहीं तो सब्ज़ी का टेस्ट ख़राब हो सकता है।
ये देखिए, बढ़िया सा ग्रेवी हमारा रेडी है। इसमें मैंने हरा मिर्च को पतली पतली लेयर में काट के डाला है ताकि ये दिखने में अच्छा लगे। साथ में एक चम्मच के लगभग मैंने कस्तूरी मेथी को तावे पे रोस्ट करके डाल दिया है। और साथ में हम सारी फ्राई की हुई सब्जियाँ डाल देंगे। मिक्स वेज में अगर आपको कोई और सब्जियाँ ऐड करनी है तो आप ऐड कर सकते हैं, पर मैंने लगभग जो सब्जियाँ ऐड होती है वो सारी सब्जियाँ इसमें डाल दिया है। ये देखिए, बहुत ही अच्छा सा इसमें कलर आ चुका है क्योंकि ये ऑलरेडी पहले से फ्राई था और मुझे ड्राई सब्जी चाहिए था, इसलिए मैंने इसे ड्राई रखा है। थोड़ा सा बटर डाल दूँगी, इससे टेस्ट अच्छा हो जाएगा। तो लीजिए, हमारा मिक्स वेज का सब्जी रेडी है। तो आप, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइए। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।